बिस्मिल्लाई रह्माने रहिया सलाम अलेकमे वर्स कैसे है अल्लाई अच्छा रखो सहत दियो हिदायत दियो माफ करो बारिश फुल पड़ रही है अल्लाई माफ करो सबकू हमको हर हर बीमारी से आजमाई से दुश्मन उनसे जादू उनसे बचावा आमीन आमीन यारब बुलालामीन सबकू नमाजी बना दो यह दिन सिरातल मुष्टकें पे चलावा आमीन आल देखिए तरकारी की अचार बना रही है पहले बनाई थी एक बार नई जमा बूज आ गए फिर मेरे एक फ्रेंड टिप द चाल दी थी इमली इमली डालना है सल इसको अच्छा सा धोली यू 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 गस गस के धोली ये थोड़े कावले छे तो मैं ऐसे अबबा मुमें पानी आरे तोड़े तो कभूतर देखिए मैं दाना नहीं दाली अभी बोलके देख रहे सुबास दो तिन बार भी दालतीम तो ये जो हैसे ये बीच में से काट लेंगे बींज है तो निकाल लेंगे नहीं तो डायरेक्ट दालेंगे थोड़े कासाली भी खाना अच्छा है ने मां बेकरी मेरे कभूतर क्या बेटे दाने होना अम्मा मेरीक मैं ये काधे खाले रे बै दालतीम बेटी तो मैं बटाने ली बीनीस एक तुरै काली फ्लवर दो तिन गवार की फल्ली क्यारेट आलू बैगन ये की छे ये भी अच्छा है निया ने मालूम हरी मिर्ची बीनीस की फल्ली ये बीनीस की फल्ली कावली है कावली है तो थोड़ा क्या करना पन एक दो खाले ना है मेरी कभूतर वेट कर रही देखे कावली है अब इसकूर खाले ना कर्ची तरगारी ओके ये सो काट के बताती है मिले भी छिलके तरकारी पूरी काटली में ये जो है सो लो बेके फल्ली ये बीनीस गवार ये सोब काटली तुरई तुरई तुड़ा खालेंगे अम्मों बिस्मिल्ला इर्रह्मान इर्रहीम थोड़ा नम्मक डाल के प्राई करना है और जो है सो राया 2 स्पून 1 स्पून से कम मेथी ये पहले पीस लेए और आलू जो है सो जबका जब काट के डालना है ना तो कसाली हो जाती बाईगान आलू कभी भी भी खाटके रखना आलू पहले दाली थोड़ा फ्राइ होने के बाद कैरेट दाली उसके बाद आब दाल देरी असको छेलनी में दाल के रखी ते मैं गंटा पहले आलू के साथ नम्मक दाल दी थी अब थोड़ा फिर बठाने के लिए तो फ्राइ होने के बाद लास्ट में तूरा ही दाली उसके बाद दाल के थोड़ा भून लेना है उनकी इसके कच्छा पंचे ले जाना है थोड़ा नम्मक दाल के भूनती फिर आए का बुतर मेरी का बुतर जा जा बुले था का बुतर आ आ आ बोलना है तीन टेम दालना है पड़ता हो लोग उनको खाना नम्मक दाली ये थोड़ा फ्राइ होने के बाद थोड़ ये भी एक का ये तो दूसरी आए कच्छिमली भी थोड़े पानी चले जा देमा भून लएके पानी रहे तो अचार कराब हो जाता बस ग्यास दम कर देतीन पली दालना कच्छिमली खारें ये भी खाएंगे ये है सो बहुत टेस्टी हो नम्मा खेना इसमें आलू में खाओ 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 आप भी खाओ ये थंड़ा होने के बाद बता दूँए ठंड़े हो गए सोगु अलहमदलिल्ला ये पीस लीना मेथी और राया उसके बाद पहले हरी मिर्ची पीस ती उसके बाद हरी मिर्ची डालके पीस ती थोड़ा नम्मक डालके एक स्कून झाओ पीसे गए ये ज्यादा नरम तो नहीं पीसे जाते स्किन है न कोई बाद नाई सी रहे तो चलता पीसली और थोड़ा ये अपन बाहर से खरी देता थोड़ा स्किन दिखता न वह इचाहिए और थोड़ा आप लोगा हाथ से मिला रहे वह मिला रहे नहीं बोलना कोई बोल्एती इसे पहले थै definisic do यह से मिला तो का यह सा दीजका है बिर्यानी बनाना है तो हक्नी हं इसे मिलाते ना कोई नहीं मिलाए थे ज है उंग्लियों की का क्या की बोले थो कोई हाँ से खाने से भी फैदा है इस्पून से खाते गलत है हाँ से खाये तो बहुत हल्दी है अब यह तरकारी मिला लेना है उसके बाद बता दिमें निक्स कर लिए अब तेल वही तेल में लाई संदाल में बगार लिए तो अब जीरा नई भी बगारे तो चत्मी लेगा की यह तेल में लाले ना प्राया एक नुच्ची करिया पाद फ्राइ हो गए लाइसन ज्यादा फ्राइ नहीं होना है अब जो है तो चत्मी दाले अचार स्वारी थोड़ा गरम होने देना यह कच्ची है ना थोड़ा फ्राइ होई वह तो कच्ची स्मेल चले आती ज्यादा दिन भी रहता दिशोट करके बताती ज्याज बंद कर देती बंद कर रेड़ी है मेरा वेजिटेबल अचार बोड़ टेस्टी है मैं दो चंचा खा लिए अब भी करिया पाद तो मैं चाओंगे माशाला माशाला बहुत थी बहुत टेस्टी है और तेल होना तो और ज्यादा दाल लीजिए यह अचार के लिए लाए थी मैं अच्छा है ने माशाला माशाला बहुत अच्छा है आप लोंबी बना लिजिए वो तीजी है कुछ भी नहीं फ्राइ करिए बस तेल और होना तो दाल लिजिए आप इंशाला इंशाला ओके वीडियो पसंद आए तो शेर कीजिए लाइक कीजिए सबस्क्राइब कीजिए युरिया देख इंशाला ओेरा लाइब कीजिए